6 जुलाई का ये अवसर हमारे लिए दो प्रकार से महत्तपूर्ण है आज डॉक्टर श्यामा पुशाद मुखर जी का भी जन्म जैन्ति का पर्व है और आजी के दिन आजाध हिन फोजने विश्व के सामने आजहदी के जन्ग के लिए ब्युगल बजाया था मत्रों आज वे हिंदुस्तान में सुभास बाबू को आजाधी जन्ग के एक वीद सहिजिक के रुप्पे देश सम्मान और गवरों के साथ याद करता है और सुभास बाबू के जीवन की विशेस्ता रही थी कि जिस समय जो मार्ग उनको उचीत लगता था जिस समय जीच्वार्ग से सिद्धी हासल हो सकती है उस मार्ग पर जाने से कभी वो कत्रा पे नहीं थे उन्हाने मात्मा गांधी के साथ भी काम किया और ससस्त्र क्रांथी का रास्ता भी चुना हिंदुस्तान के सारवजनिक जीवन में सुभाज गामु देशा ऐसा व्यक्ति तो बहुत कम मिलता है कि जीदोंने जीवन का काप भी समय अहिंसक अंदोलन के साथ गुलारा हो मात्मा गांधी के नेत्रुतों में जीवन खपाया हो लेकिन आज हादी की ललक जिसे चैन से सोने न देती हो आज हादी की ललक उसे बेचेन बनाती हो और एक पल उसको विचार आता हो कि शायद इस रास्ते से अंग्रेजों को जुकाया नहीं जा सकता है और तप जा करके हंदुस्ताम के अंदर एक सेना रुपी स्योवस्ता खड़ी करके कुछ भी हो जाए हम अंग्रेजों को खदेर के रहेंगे हम अंग्रेजों को पराश करके रहेंगे इस मिजाज के साथ निकल पड़ना है अब कल पड़ना कर सकते हैं निकला इंदुस्तान के भार जाना एक पूरी फोच लड़ी करना और इतना ही नहीं चलो दिल्ली का मंत्र लेकर गे पुरे देश को अंधुरित करने का सामर पे अब तब तो किसी भी नेता के आवाज पहुचाने के लिए इतने साधन भी उपलत नहीं थे न टीवी थे न इतने अख़बार थे लेकिन जन जन तक उनका सामर्थ था कि लोगों तक पहुचता था आज भी हिंदुस्तान के छोटा से विवालक अगर ये कहा जाए कि चलो दिली इतना कहते ही उसके चहरे पर उसकी स्मृति पलट पर सुभास बाबो की याद आना बहुत स्वावाईब होता है अगर कोई कहे तुम मुझे खुंदो मैं तुम्हें अजादी दूँगा तो तुम्हें सुभास बाबो की याद होती है यहने जन जन के दिल में किस प्रकार से जगा बनाई होगी इसका हम अंदाज कर सकते हैं सुभास बाबो का गुजरात के साथ भी निकट करनाता रहा था 1938 सूरत के पास हरीपुरा कॉंग्रेस जो फेबस है सुभास बाबो ने राष्ट्री हत्रश का पद ग्रहत किया था और अपने बल्वुदे पर किया था कि किसी के आशिर्वात के कार प्राप्त नहीं हुआ था उन्होंने अपना दम भी खाया था और मज़ा यह है कि गुजरात के धरती पर उना ने सित्य किया था लेकिन उस 1938 के बाद पता नहीं क्यों इतियास की इतनी महत्वपूल घटना कॉंग्रेस पार्टी की महत्वपूल घटना लेकिन चूंकि एक परिवार उसमें लाइंग लाइंग में नहीं था इसलिए उस घटना को भुला धिया गया वरना किसी को में घर्व होना चाहिए था कि कॉंग्रेस पार्टी के इतिहास का महत्वपूल घटनिक पूएंडे इसका गवरोगान होना चाहिए लेकिन खुला दिया गया लेकिन हम भुलने नहीं देगे हम इत्यास को जिन्दा रखना चाहते हैं हम इत्यास को इसने जिन्दा रखना चाहते हैं कि वो समाज इत्यास कभी नहीं वहा सकता जो समाज इत्यास भुल जाता इतिहास वही रख सकता है जो इतिहास की धरोहर से प्राण शक्ती प्राप्त करता है वही तो इतिहास बना सकता है और इसलिए हमने कि जब हम पुरे गुज्रात के अंदर कि ग्रामिट करांची का इनाया दूब बजा रहे थे अब तब जाकर के हमने हरीपुरा कॉंगर्स की याद में 2009 में हरीपुरा गाउं में जाकर के और जिस प्रकार जो समय सुलहाज बागु के हो बेल गाड़ी से ले जाने का एक बहुत बड़ा काम उस वहाँ की किसानों ने किया था वैसा ही द्रश्य दुबारब जीवित किया था और उस दिन हमने बेल गाड़ी से लेकर के सेटर लाइट तक की ज्यात्रा को जोड़ा था और गुजरात के अठारा जार गाउं को ब्रॉड्बेंट कनेक्टिविली देने का सुभारण किया था लेकिन आउसर हमने चुना था हरीपुरा को सुभास बाबु के उस घटना को ताकि हर पगेते के साथ इन महापुरुशा का हमस्पनार कर सके और उनके साथ जीवर से पेड़ा ले सके और भाई के भन मैंने उस दिन कहा था मैं आज दुबारा दोहराना चाहता सुभास बाबु के समय आवशक्ता है कुछ और थी सुभास बाबु के समय अंग्रेजों के खिलाज जंग जीतना सुभास बाबु के समय अक्टा चार और जुल्मी शांसो को समाप्त करगा हा आवशक्ता था और उस समय सुभाव बाबुनी जो रास्ता चुना था उस रास्ते के तहए उन्होंने देश के नौज़ुआनों को कहा था तुम मुझे खुंदो मैं तुम्हें आजादी दूँगा यह नारा दिया था मैंने हरीकुरा में नारा दिया था और मैंने गुजराद की जर्जनता से मालना था कि तुम मुझे साथ दो मैं तुमें विकास दो अज हजी के समय लोग देश के लिए परते थे हाजाद हंदुस्तान में कि देश केलिये जीने वालों की ज़रुथ की आज हमारा सवाग नहीं है कि हम देश केलिए मर सकें लेकिन आज हमारा्वबाक है कि हम देश के लिए जी सकें प्रूसभाथ गाबू कितने ऊस्वास के वो सोगते थे उस के खिलाब रणने के लिए और हिंदुस्तान के आवाज को बुलंद करने के लिए उन्होंने जर्मनी में रेडियो उसके शुरुवाज कि थी और फिर एक बार गुजरात का नाता है जब जर्मनी से चर्वाज बाबु रेडियो प्रसारित कर अपने काम होता था देश के आजाज का युगल बजता था तो उसका सारा कारोबार सुभाज बाबु के एक साथिदार हमारे गुजरात के गवरव स्रिमान एमार व्यास करते थे उस रेडियो का प्रसारण एमार व्यास करते थे इतना ही नहीं सुभाज बाबु जब सिंगापूर से चले इंभाव तक आये और दिल्ली की तरफ बढ़ रहे थे और शायद ससथ लक्रांती का अत्ती वध्या एक प्रकार से माना जाता है उसके बना आध्यादी प्राप्त करने का माहोद बन चुका था अंग्रेजों पर विनेशों से प्रेशर बढ़ा था और सुभाज बाबु ने अपने भूमे का निभाई थी और तक जा करके सो से हधिक फोजी साइनिक आजाद हिन फोज में गुजराद के लुए उनके साथ काम ने आजाद हिन फोज की कथा शायद हिंदुस्तान की जनता को जानने को ना मिलती उस समय यहां का एक अख़वार जन्रों भूमी उस अख़वार के वालिक थे अमरुतलाल सेज उस जवाने में धोती कुर्दा पहनने वाले में थी लेकिन फीतर का पत्रगार इतना ताकत वर था अमरुतलाल सेज़ का और एक पत्रगार क्या तकत दिखाता है उसका उत्ताम उद्राण अमरुतलाल सेज़ है तो यहां से सिंगपूर गए और आजाद हिन फोज की पूरी पहली पार अखबार के माद्यम से लाने का काम एक गुजराती अखबार जन्म फूरुमी देती आगा अमरुतलाल सेज़ देती आगा यही का हमारे परिवार गोटाई परिवार उन्होंने पूरी संपती एक पाई भी अपने भाज मर्जी नहीं कि पूरी संपती शुवहाज बादो के चलों में देती पूरी संपती देश के आज पाती के लिए सुवहाज बादो need five अब इतना करते हैं हमावार इक परिवारि के सब चीज़े आपको दे देते हैं तो ये नाता सुभाज बाबु के साथ हमारा रहा था, लेकिन भायो भ्रहन देश का अंदर भाग है, आज कहां से कहां पहुंच गए है, मुझे तो कभी ड़ लगता है, कि ये लोग इसी प्रकार के कारणा में करते रहे, तो इतिहास के पढ़नों पर नई पिड़ी को सरदार पटेर और सुभाज बाबु का नाम निशान नहीं बिलेगा, ऐसे ही कहोँए है, और इसलिए इस छोटे-छोटे प्रयासों के मात्यम से, टर्स्के प्रयासों के मात्यम से हम लोगों ने इस भाव को जिवीत रखना है, हमारा ताइक राष्टिये करतग दर जाता है, और च प्रयासों के कहा, यह बाद भी कोई दो मैने पहले सांग मजीवे साथ मेरी हुई थी, और तब तो यह राष्ट्रति वाला भीशे ही नहीं थक है, तब तो ऐसे ही मेरी पुरानी दोस्ती के बुराति उर्वर कहा, वो ती जिस बार हम आपके महमान बनना चाहते हैं, हमने आ और जो सुफास बाबु के नाम के साथ जिन्द की खपाने वाले लोग हो, उन लोगों के लिए वीजे मुश्किल नहीं होता है, अब तल्पना कर सकते हैं, हमारी यहां गुजराद में, नव बार एंपी बना हुआ एक भी व्यक्ति नहीं है, यह नौ पार पार्लामेट के मेंपर, अठारा साथ केंदर में मंत्री रहे, मेगाले प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे हैं, लेकिन कभी भी सिबी आई, सिएजी, कुछ नहीं आया, एक दाग नहीं लगाए, दाग नहीं लगाए, पहली बार, जब वो स्पीकर बने थे, मैं समसर्थ की गतिवीदी देखने के लिए इसलिए रुची रखता था उस समय, मैं देखता था, आप लोग भी याद कीजिए, मैं वरणन करता हूं से अंदाज कीजिए, कि पार्लामेंट के अंदर स्पीकर की खुर्शी पर बैटे हुए, सांगमा जी पर समरण कीजिए, और पार्लामेंट की किसी भी घटना की थमय, उनका बॉडी लेंग्वेज देखिए, याद कीजिए, एक छोटे निर्दोष बालक की तरह, उम्माइक बालक की तरह, इनोसेंट बालक की तरह, एन सथ के मन में, उनका ये रूप, आज भी स्थीर है मन मनीर में, और उसका मुलकारण, आदिवासी में जो निर्मलता होती है, आप अनुर्भो करते हैं, वो देश्पत पर विराज मान थी, और क्यों न देश का अधिवासी ये न चाहे, कि कि विराश्पत इधावन में भी हिंदुस्तान के आदिवासी में आवास होती है, मैंने सुना अभी मिले बता रहे है, कोई 14 पार्टियात और जुड़ेगी है, और भी जुड़ेगी है, और चमत का और आज भी होते हैं, सिवाच जिकारा जी, जि मैंने परिचे बहुत पुराना रहा है, वो भूल गये थे, मैं भूला नहीं था, कोई वर्डर कर रहे थे, क्युकि मैं कई वरसों तक हर्याना में जब काम कर रहा था, और हर्याना में करीब करीब हर करिवारं में तो स्वाभावीरते इन फोस से निगले हुए लोगों से मेरा मिलना जुलना ज़ना ज़्यादा ही रहता था तो उसके कारण ब्रिगेडियर साफ से भी उसमें बड़ा संपर्ग मेरा आया था लेकिन वे सुभास बाबु के इस काम के लिए समर्भीत हैं गुजरात हमेशना ज चितने उमंग और उसा के साथ सुभास पखरा था उतने ही उमंख के साथ सुभास बाबु के सबीचार को आगे बढ़ने के लिए पर भी और उब het ऐसे मं कामन कर जाता हिसले मैं इस विचय के च्टकर के कुछ रहा न चाहता हि 얼마나 गार्क्रण तो उस मुवी की चर्टा नहीं कपाऊं। विश साल के बाद मन मोहन सिंग्गी फिर से एक बार बिद्ध मंत्री बन गए है। अब पिछले दो दिन से उन्हेंने बोलना शुरू किया है। और वो कह रहे हैं कि देश की अर्थ ब्रवस्ता में कैसा बर लाव आएगा ये करेंगे वो करेंगे ऐसे करेंगे वैसे करेंगे सब ते सुना होगा दो निचार। मेरे मन में सवाल होता है और सवाल बना कंभीर है। मेरे मन में सवाल ये होता है कि जब तक आप वित्र मंत्री नहीं थे। तब भी आप देश के प्रधान मत्री थे। अगर इन बातों को जो आप 24 गंदे से बोल रहे हो। इसी से अगर देश का अर्थ तंतर आगे बढ़ने वाला था तो आपको बोलने से रोका किसने था। आपको वो कदम उठाने से कौन रोक रहा था। क्या कारण है कि वित्र मंत्री ने इस्थिभा देने के बाद आपको ये नया विजन आ गया। क्या वित्र मंत्री थे वो ये बातों को करने नहीं देते थे। कि देश जामना चाहता था। क्या आप नहीं चाहते थे कि ये वित्र मंत्री को सभलता मिल जाएगी इसलिए जड़गुट्टी उनके हाथ न लग जाए। आपको धान मंत्री थे सरकार आपकी थी देत रुत्व आपका था। देश आर्थिक संक्टों की अंदर और गहरा डूपता चला जा रहा था। मंत्री तो अभी के दर्के थे। वहां तो कोई है। कोईलेशन पॉलिटिस्ट का प्रॉब्लम नहीं था। आप इनकी पार्टी के दो लोग हो तो फिर कौन रोग नहीं था। देश जानना चाहता है। अगर वक्स आप कहते कि नहीं ऐसा नहीं था। तो फिर आज जो आप बता रहे हो इस पर किसी का कोई भरोसा नहीं है। मैं तो देश की तुर्णार से संकटों से गुजर रहा है। शुवास बाबी जहां भी होंगे। उनकी आत्मा को बहुत बड़ा दर्थ होता होगा। यह क्या देश को बना दिया है इक लोगों ने। क्या हाल कर दिया है देश। भायों भेनों सांगमाजी जैसे लोगों कहां में मारतर्शन मिले। और नौर्थिष्ट से दूर सुदूर हिंदुस्तान के पूर्वी इलाके से भायों भेनों सूरज सबसे पहले पूरब में ही उखता है। और तब जाकर कि हम रोषनी के हकदार بنते हैं, हम भी आशा करते हैं कि फिर एक लार सूरज पूरब में हूजी पूर और देश रोषनी का हदार बने है। हम सांग मांजे को बहुत बहुत शुक्त वामनाय देते हैं और मुझे विश्वास है उनका इंद्रदोष व्यक्तित्वर देश के आदिवाशों की प्रेणा देश के आदिवाशों की एक शक्ति कि आवाज हिंदुस्तान के सरवोल्च स्थान पर भी गुंजेगी यह आज इ इतनी बड़ी संग्या में आप आएं और आज अजाद इन पोज के घेप हमें देरी है तो तो बहुत बड़ा सम्मान है हमारे सर पर दिया रहा है मैं सभी योजकों का अभिनादन करता हूँ और मैं प्रातरा करूँगा अगर आपके पास एक कैप पहुंची है तो कुछ पल के लिए जरा सर पे लगा दीजिए इसको जरूर पहिए गवरों के साथ पहिए कुछ पल के लिए पहिए मैं तो आज के दिन ये बहुत बड़ा गवरों का पल है इसको चूपनाने चाहिए बहुत बहुत धन्यवाब